पिता की कोरोना से मौत पर पुत्र ने झटक लिया कंधा। मोबाइल बंद कर भाग निकला पुत्र। कबीर सेवा संस्थान ने शुक्रवार की देर रात 9 बजे शव का किया अंतिम संस्कार। कोरोना संक्रमण से मरे एक बुज़ुर्ग की लाश लेने से पुत्र ने इनकार कर दिया। गुरुवार को सुबह 11 बजे बुज़ुर्ग ने डीएमसीएच में कोरोना संक्रमण से दम तोड़ दिया। एंबुलेंस में लाश लेकर कुछ परिजनों को देर शाम शहर के बाहर एक स्थल पर अंतिम संस्कार के लिए जाना था। वहाँ उनकी सहायता के लिए कबीर सेवा संस्थान के स्वयंसेवक नवीन सिन्हा के नेतृत्व में तैयार थे। निर्धारित समय पर जब नवीन सिन्हा ने पुत्र को कॉल किया तो उसने आने की जानकारी दी। कुछ देर बाद उसका मोबाइल ऑफ़ हो गया। नवीन सिन्हा ने जब अस्पताल में कॉल किया तो बताया गया कि पुत्र ने लिखकर दे दिया कि वह शव ले जाने में असमर्थ है और वहाँ से निकल गया। शव के अंतिम संस्कार में सहयोग करने की तैयारी कर चुके स्वयंसेवक इसके बाद शमशान घाट से वापस हो गए। बता दें कि परिजन को शव के साथ शमशान घाट जाना था। वहाँ कबीर सेवा संस्थान के स्वयंसेवक उनकी सहायता के लिए तैयार थे। परिवार में एक पुत्र को छोड़कर सभी कोरोना संक्रमित थे। मृतक रेलवे से रिटायर्ड थे। परिवार में पत्नी व तीन पुत्र है। परिजनों में एक को छोड़कर सभी कोरोना पॉजिटिव है। एकमात्र निगेटिव बेटा भी शव छोड़कर फरार हो गया। मामला कमतौल थाना का था। उसकी मौत गुरुवार की सुबह ग्यारह बजकर पंद्रह मिनट पर हो गई थी। अस्पताल सूत्रों के अनुसार स्वास्थ्य कर्मियों ने पुत्र को शव के अंतिम संस्कार के लिए रोकना चाहा। पुत्र किसी भी स्थिति में पिता के अंतिम संस्कार में शामिल नहीं होना चाहता था। आखिरकार उसने अस्पताल को लिखित दे दिया कि उसके पास कोई नहीं है, वह लाश ले जाने में असमर्थ है। इसके बाद पिता का शव छोड़कर चुपके से अस्पताल से भाग निकला। लाश को अस्पताल में ही डीप फ्रीजर में रखवा दिया गया। सदर एसडीपीओ राकेश कुमार ने शव को शुक्रवार की रात में अंतिम संस्कार कराए जाने की बात कही है। कबीर सेवा संस्थान के संरक्षक नवीन सिन्हा ने संस्थान के मोहम्मद उमर, दीपक कुमार, सुरेंद्र महतो व रंजीत के साथ शव का शुक्रवार को देर रात 9 बजे अंतिम संस्कार कर दिया। बताया जाता है कि परिवार दिल्ली में रहता था। एक सदस्य कोरोना संक्रमित हो गया, उसे वहीं भर्ती कराया गया। बाद में एक बोलेरो लेकर वहाँ से परिवार के अन्य सदस्य वहाँ से निकल भागे। इसकी जानकारी जिला प्रशासन ने स्थानीय स्वास्थ्य कर्मियों को दी। स्वास्थ्य कर्मी वहाँ पहुंचकर सभी सात लोगों की कोरोना जाँच की। इसमें से पैंसठ साल के बुज़ुर्ग की जाँच रिपोर्ट पॉजिटिव आई। उसे 5 अप्रैल को डीएमसीएच के कोरोना वार्ड में भर्ती कराया गया। इलाज के क्रम में गुरुवार को बुज़ुर्ग ने दम तोड़ दिया। इस बात पर जब पुत्र से संपर्क करने का प्रयास किया गया तो उसका मोबाइल लगातार स्विच ऑफ़ बता रहा था।
इस न्यूज के प्रस्तुत करता है city centre the complete multi brand men's wear showroom Subhash Chowk DARBHANGA.
branded कपड़ों में US Polo, Flying Machine, Lawman.
Lee exclusive showroom Subhash Chowk.
और दैनिक कौमी तंजीम न्यूज़पेपर दरभंगा।